Hello students, welcome to Literature World. Today we will read chapter second part I want to drive a car. इसका सेकंड पार्ट है बेटा ये। Mukesh insists on being his own master. Mukesh किस चीज़ पे जोर देता है? वो अपनी मर्जी का मालिक बनना चाहता है, खुद का मालिक खुद बनना चाहता है। बेटा फर्स्ट पार्ट में हमने साहिब के बारे में पढ़ा था जो कि एक रैग पिकर था। सेकंड पार्ट का मेन करेक्टर है मुकेश और ये अपनी मर्जी का मालिक बनना चाहता है। I will be motor mechanic he announces. उसने कहा कि मैं तो क्या बनूंगा, मैं तो एक मिस्त्री बनूंगा, मोटर मैकेनिक बनूंगा। Do you know anything about cars I ask. मैंने पूछा ये कौन है ये आई, ये वही है एनीस जंग, इस चैप्टर की राइटर। तो कहती है मैंने उससे पूछा क्या आप गाड़ियों के बारे में, कारों के बारे में कुछ जानते हो? I will learn to drive a car he answers looking straight into my eyes. उसने बिल्कुल मेरी आंखों में देखते हुए कहा कि मैं जो है सीख लूँगा, गाड़ी चलाना सीख लूँगा, मतलब गाड़ी भी चलाना सीख लूँगा, इनके बारे में भी सारी चीज़ें सीख लूँगा, एकदम मुझे देखते हुए कहा। His dreams looms like a mirage amidst the dust of streets that fill his town Firozabad, famous for its bangles. अब उसका ये जो सपना है ना, वो उस जगह पर, कौन सी जगह, फिरोजाबाद, जो चूड़ियाँ बनाने के लिए फेमस है, उस जगह, उन गलियों में, फिरोजाबाद की गलियों की धूल में ऐसा लग रहा है जैसे मृग तृष्णा की तरह कि जो चीज़ यहाँ पर पॉसिबल ही नहीं है वो सपना वो वहाँ पर देख रहा है। It is the centre of India's glass blowing industry. ये जो है भारत का जो शीशा, जो शीशा होता है ना, कांच, उसको गलाने का एक केंद्र है। Where families have spent generations working around furnaces, जहाँ पर बहुत सारे परिवार को, बहुत परिवारों की काफ़ी पीढ़ियाँ बीत चुकी हैं इन भट्टियों के आसपास काम करते हुए, वेल्डिंग ग्लास, शीशों को जोड़ते हुए, मेकिंग बैंगल्स, चूड़ियाँ बनाते हुए। For all the women on the land it seems, इस पृथ्वी पर जितनी भी औरतें हैं उन सब के लिए यहाँ पर मीन्स चूड़ियाँ बनाई जाती है और यहाँ का हर परिवार इसी काम में व्यस्त है। लेकिन मुकेश इनसे कुछ अलग कोशिश कर रहा है, वो अपना खुद का मालिक बनना चाहता है। Mukesh family is among them, Mukesh का परिवार भी उनमें से एक है, किन में से, चूड़ियाँ बनाने वालों में से। None of them know that it is illegal for children, उनमें से कोई नहीं जानता कि ये काम बच्चों के लिए गैरकानूनी है।
Like him to work in the glass furnaces with high temperature. उसकी तरह, हिम कौन है? मुकेश, वो भी काम करता है, उसके जैसे और बच्चे हैं वो भी सही नहीं है, क्योंकि ऐसी जो ग्लास फर्नेसेस जहाँ पर उन भट्टियों में जहाँ शीशे का काम होता है, हाई टेम्परेचर होता है वहाँ, in dingy cells without air and light, ऐसी काल कोठरियाँ, ऐसे बंद कमरे, ऐसे अंधेरे कमरे जहाँ ना हवा है ना प्रकाश है। That the law if enforced could get him and all those 20,000 children out of hot furnaces where they slog their daylight hours, often losing the brightness of their eyes. अब देखिए यहाँ पर यदि वहाँ पर कोई कानून लगाया जाए, क्योंकि उन्हें पता ही नहीं ये गैर कानूनी काम है, तो अगर कोई कानून यहाँ लगा दिया जाए तो शायद वो जो 20,000 बच्चे वो जो उन गर्म भट्टियों के पास काम करते हुए नज़र आते हैं उन्हें बाहर निकाला जा सकता है, जो शायद वो दिन की जो रोशनी होती है उसमें अपनी आँखों की पूरी चमक को बहुत समय से पहले वो खो चुके होते हैं। तो कोई ना कोई यदि कानून लगे तो क्या हो, तो कम से कम ये जो है ना, ये जो बच्चों की जो हालत है, 20,000 बच्चों को बाहर निकाला जा सकता है। Mukesh eyes beam as he volunteers to take me home, which he proudly says is being rebuilt. अब देखिए मुकेश की जो आँखें हैं ना एकदम से मतलब चमक जाती हैं जब वो मुझे अपने घर ले जाता है और क्या बताता है, गर्व से कहता है कि देखो, he says is being rebuilt, कि देखिए ये घर जो है ना दोबारा बिल्ड किया गया है, दोबारा से बनाया गया है। We walk down stinking lanes choked with garbage, past homes that remain hovels with crumbling walls, wobbly doors, no windows, crowded with families of humans and animals coexisting. मतलब ह्यूमन और जानवर सब लोग इकट्ठे रहते हैं इन ए प्रीमिवल स्टेट। अब कहता है मुकेश मुझे वहाँ ले गया खुशी से और गर्व से कहता देखो ये हमने दोबारा बनवाया, और मैं देखती क्या हूँ वहाँ, वहाँ पूरे बदबूदार नालों के साथ साथ हम चलते हैं, उनके घरों के पास छोटी छोटी टूटी टूटी दीवारें हैं, दरवाजे हिल रहे हैं, खिड़कियाँ तो हैं ही नहीं, और लोग और जानवर एक साथ रहते हैं, और वो एरिया पूरी फैमिली, ऐसी फैमिली से भरा पड़ा है जहाँ जानवर और इंसान एक साथ रहते हैं एक ही जगह। We, uh, he stops at the door of one such house, bangs a wobbly iron door with his foot and pushes it open. अब कहता है वह रुकता है थोड़ी देर, किस जगह रुकता है? वो एक ऐसे घर के दरवाजे के पास रुकता है जो पैर से हिलाया पैर से मतलब पैर से ही उस लोहे के दरवाजे को ऐसे खोलने की कोशिश कर रहा है, खटखटा रहा है और उसको धकेल कर एकदम से खोल भी देता है। We enter a half built shack. अब देखिए हम कहाँ पहुँचते हैं, जो आधी, वो जो शैक माने झोपड़ी, मतलब पूरी तरह से बनी नहीं है, आधी बनी हुई है। In one part of it thatched with dead grass. इसके अब इस इस झोपड़ी का जो एक साइड है उधर डेड ग्रास होती है, सूखी घास, जैसे गाँव में छप्पर नहीं बनाते हैं, गिल्ली से नहीं बनता, सूखी से, तो सूखी घास लगी हुई है। Is a firewood stove over which sits a large vessel of sizzling spinach leaves. और उसके एक तरफ क्या है, वहाँ पर एक हिस्से में एक तो वो बनी हुई है घास से वो एक जगह, और एक चूल्हा रखा है जहाँ पर एक बड़ा सा बर्तन है, वहाँ पालक के पत्तों से भरा हुआ वो बर्तन रखा हुआ है। On the ground in large aluminium platters are more chopped vegetable. और एक साइड बहुत सारे, मतलब एक एल्यूमिनियम की प्लेट है बड़ी सारी, उसमें बहुत सारी सब्जियाँ कटी हुई रखी हुई है। A frail young woman is cooking the evening meal for the whole family. Frail माने एक दुर्बल सी, कमज़ोर सी, एक यंग वुमेन शाम का खाना बजा बना रही है पूरे परिवार के लिए। Through eyes filled with smoke she smiles. आंखों में धुआं जा रही है लेकिन फिर भी वो मुस्कुरा रही है। She is the wife of Mukesh elder brother. वो कौन है? मुकेश के बड़े भाई की wife. Not much older in years, उम्र में ज़्यादा नहीं है। She has begun to command respect as the बहू। उसे बहू की रिस्पेक्ट दी जाती है, जैसे बेटे की बहू हो गई ना, पर बड़ी बहू, the daughter in law of the house, उस घर के बेटे की बहू। Already in charge of three man, तीन लोगों का चार्ज उसने संभाल रखा है, उनका काम वो करती है। Her husband Mukesh and their father, Mukesh उसका भाई और उसके पिताजी, उनका काम उसके चार्ज में है। When the older man enters, जब बूढ़ा आदमी आता है, she gently withdraws behind the broken wall, वो चुपचाप से पीछे की तरफ छुप जाती है ब्रोकन टूटी हुई दीवार के पास। And brings her veil closer to her face, और वेल होता है घूंघट, और अपने चेहरे को छुपाने के लिए घूंघट नीचे कर लेती है। देखो गांव में पड़ता है, बड़े बूढ़ों के सामने कोई भी हस्बैंड से जो बड़ा व्यक्ति होता है, आदमी मेल, इवन फीमेल के सामने भी, सासू है जेठानी, इनके सामने भी पहले करते थे, लेकिन आजकल नहीं है ऐसा। आजकल टाइम चेंज हो चुका है, ये तो पहले की बातें हो रही है, इसलिए अभी बताया गया है कि जब कोई भी बड़ा बूढ़ा आता है, इवन उसके ससुर की बात हो रही है या कोई भी मेल एल्डर जब आता है तो वो अपना घूंघट नीचे कर लेती है।
एज कस्टम डिमांड, जैसा कि रीति रिवाज है, daughters in law must veil their faces before male elders. जो बहुएँ होती है वो मेल एल्डर, जो आदमी होते हैं बड़े, उनके सामने अपने घूंघट को उनका अवश्य नीचे करना होता है। In this case the elder is an impoverished bangle maker. और इस केस में जो एल्डर है, यहाँ पर जो बुजुर्ग व्यक्ति है, वो कौन है? वो बेचारा एक गरीब सा दरिद्र सा चूड़ी बनाने वाला है। Despite long years of hard labour, बहुत मेहनत की उसने पूरी उम्र, उसके बावजूद फर्स्ट एज ए टेलर, पहले टेलर था, देन ए बैंगल मेकर, फिर चूड़ियाँ बनाने का काम किया। He has failed to renovate a house, वो एक घर का दोबारा निर्माण करने में असफल हो गया। Send his two sons to school, अपने दो बेटों को स्कूल भेजने के लिए असफल हो गया। All he has managed to do is to teach them what he knows, the art of making bangle. बस जो भी कुछ वो जानता है वो केवल ये जानता है कि उसने अपने बच्चों को वो चीज़ सिखा दी जो उसने सीख रखी है। क्या? चूड़ियाँ बनाने की कला। हालांकि वो अपने बच्चों के लिए उनको स्कूल नहीं भेज पाए, उनके लिए एक नए घर का निर्माण नहीं कर पाए, लेकिन जो चीज़, जो आर्ट उसे आती थी, आर्ट ऑफ मेकिंग बैंगल्स, वो चीज़ उसने अपने बेटे को सिखा दी है। Okay, thank you.